नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। मैं करुणा आज इस वीडियो में लेकर आई हूँ CLASS-12 के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए उनका चैप्टर नंबर 12 और कुछ पुरानी बुक्स में ये चैप्टर नंबर 11 भी है, समकालीन आधुनिक भारतीय चित्रकारों के चित्र। दोस्तों, इस चैप्टर पर कुछ और वीडियोस भी मैं बना चुकी हूँ जो कि मैं अपलोड कर चुकी हूँ साइट पे। अगर आपको देखनी है तो उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पहले आप इस वीडियो को देख लें। आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं हल्दी चक्की और हल्दी पीसने की चक्की, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके बोर्ड एग्जाम सेकेंड टर्म में आ सकता है। तो शुरू करते हैं इसको। तो दोस्तों, ये चित्र amritashergill का है। इन्होंने इसको कैनवास पर तेल रंग से बनाया है। राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में ये चित्र सुरक्षित है। आधुनिक या समसामयिक, समसामयिक से मतलब समकालीन, यानी कि ये आधुनिक समकालीन काल का चित्र है और 1940 ईस्वी में ये चित्र amritashergill ने बनाया है। दोस्तों, आधुनिक और समकालीन में दोनों चीज़ों के बारे में आपको बता चुकी हूँ, आधुनिक क्या है, समकालीन क्या है। फिर भी बता दूँ, आधुनिक चित्रकला की दृष्टि से अगर हम आधुनिक काल की बात करते हैं तो वो होता है आपका बंगाल शैली का समय और बंगाल शैली के बाद का समय। और हम अगर समसामयिक या समकालीन की बात करते हैं तो ये होता है आपका वो वाला पीरियड जो अभी चल रहा है कला के क्षेत्र में या फिर अभी अभी पास आउट हुआ है, यानी कि वो कलाकार समकालीन कलाकार कहे जाते हैं जो आज अभी कला के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं या अभी जल्दी में ही उनकी मृत्यु हुई है। तो दोस्तों, सबसे पहले हल्दी चक्की चित्र हम देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये महिला आकृति है जो चक्की पर हल्दी पीस रही हैं। ये देखिए, ये चक्की है, यहाँ पर तीन महिलाएं बैठी हुई हैं, चक्की चला रही हैं और एक महिला पेड़ की आड़ से इनको बातें करते हुए या चक्की चलाते हुए देख रही है या इनकी बातों को सुनने का प्रयास कर रही है। देख लेते हैं इस चित्र में क्या दे रखा है। तो हल्दी चक्की 1940 में कैनवास पर तेल रंगों के माध्यम से amritashergill ने बनाया है। इस चित्र में भारतीय ग्रामीण परिवेश की महिलाओं को कैसे अपनी एकल गतिविधि को सामूहिक बनाकर पूर्ण करती हैं, मतलब समूह में बैठकर किस तरह से वो अपनी दैनिक जीवन की गतिविधियों को करती हैं, वो दिखाया है। चित्रकार ने बहुत ही खूबसूरती से इस चित्र को प्रदर्शित किया है। वास्तव में ग्रामीण भारत की महिलाएं अपनी बोझिल जिंदगी को इसी तरह सामूहिक रूप देकर आसान बना लेती हैं। यह चित्र उसी जीवन शैली को अभिव्यक्त करता है।
इस चित्र की हरे, पीले व गहरे रंग की धुंधली पृष्ठभूमि में तीन महिलाओं को दो बड़े वृक्ष के पीछे हल्दी पीसने वाली चक्की के इर्द गिर्द बैठे हुए दिखाया गया है, जबकि एक अन्य महिला को काले लिबास में वृक्ष के दो तनों के पीछे अपने दाहिने कान को, दाहिने हाथ को कान के पास तक ऊपर उठाए दिखाया गया है। सभी के परिधान चटक हैं, पीले, लाल व सफ़ेद रंग से चित्रकार ने इनको चित्रित किया है। एक महिला ने चक्की का हैंडल पकड़ रखा है। उनमें से एक बालिका वृक्ष के मूल तने पर पीठ सटाए बैठी हुई दिखाई पड़ती है, जिसने अपने दाहिने हाथ में वृक्ष की एक डाली को पकड़ा हुआ है। इस चित्र में महिलाओं के चेहरे स्पष्ट नहीं हैं, किंतु एक महिला द्वारा पहने गए पैर के आभूषण को सूक्ष्मता से यहाँ पर amrita_shergill जी ने दिखाया है। वृक्ष के तने महिलाओं द्वारा पहने गए परिधान इस चित्र को विशेषता प्रदान कर रहे हैं। चित्रकार amrita_shergill ने अपने चित्रों में भारतीय परिवेश में महिलाओं की दुर्दशा व काम के बोझ को अपनी रचनाओं की विषय वस्तु बनाया है। उनकी कई रचनाएं ख्याति प्राप्त हैं, उन्हीं में से यह रचना भी अपना एक विशेष स्थान रखती है। अति साधारण सी विषय वस्तु ने अमृता को विशिष्ट बना दिया है। तो दोस्तों ये था चित्र हल्दी पीसने वाली, और ये चित्र बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आ, ये वाला जो चित्र है ये नया आपके सिलेबस में ऐड हुआ है, पिछले साल ही ऐड हुआ है और काफ़ी सिलेबस कम हुआ है, लेकिन इसको ऐड किया गया है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब जैसे कि हम जिस चित्र को पढ़ रहे हैं उसके चित्रकार को भी हम थोड़ा सा पढ़ रहे हैं, तो अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे amrita_shergill के बारे में। तो दोस्तों amrita_shergill जो हैं, पहले हम इसमें जो लिखा है उसको पढ़ लेंगे, लेकिन थोड़ा सा जान लेते हैं amrita_shergill के बारे में। तो amrita_shergill के जो पिता थे वो पंजाबी थे, लेकिन इनकी जो माँ थी वो हंगरियन थी, और इनका जन्म भी 1913 यानी 30 जनवरी 1913 हंगरी के बुडापेस्ट नामक नगर पे हुआ था। अब इन दोनों के प्रभाव से, मतलब पिताजी पंजाबी थे, सिख थे, और जो माता थी वो हंगरियन थी, तो इन दोनों के प्रभाव से इनकी कला में दोनों तरह की परंपराएं देखने के लिए मिलती हैं, दोनों तरह की संस्कृति हमें देखने के लिए मिलती हैं। तो इसी कारण कह देते हैं कि अमृता पर दोनों संस्कृतियों का प्रभाव था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1921 में इनका जो परिवार था वो भारत लौट आया था। कला में असाधारण रुचि के कारण इन्होंने फ्रांस में एक कला विद्यालय है जिसको हम इकॉल नेशनल बोल देते हैं, वहाँ पर इन्होंने गया, वहाँ पर एडमिशन लिया और वहाँ पर तेल चित्रण इन्होंने सीखा।
ये सेजान और वॉनगो से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित थी। दोस्तों, सेजान और पॉल गॉगिन पश्चिमी सभ्यता से के प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं। ये दोनों गुण इनके तेल चित्र तीन कन्याएं, यानी इनका एक और चित्र है यानी कि तीन कन्याएं जो कि ऑयल PAINTING है, उसमें भी सेजान का अलंकरण और गोगिन की रमणीयता इस चित्र में देखने मिलती है। इनका मानना था कि कल्पनाएं बंधन मुक्त होती हैं और वे कलाकार की रचनाओं में दिखनी चाहिए, ना कि वे वाद विवाद की बेड़ियों में जकड़ी हुई हों। ये पाश्चात्य यथार्थवाद, दोस्तों यथार्थवाद के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि कौन सा कलाकार इसी चैप्टर से कौन सा कलाकार ऐसा है जो यथार्थवाद से प्रभावित थे। तो आपकी कमेंट को मैं ज़रूर पढ़ूंगी और रिप्लाई भी दूंगी। तो सभी को बताना है कि यथार्थवाद से कौन से कलाकार प्रभावित थे, तो amrita_shergill के अलावा। इसके अलावा बंगाल की वॉश तकनीक के विरुद्ध amrita_shergill रही हैं। मतलब क्योंकि मैंने बताया ना कि बंगाल शैली अलग चल रही थी, आधुनिक कलाकार अलग अपनी पेंटिंग्स बना रहे थे, तो इन्होंने बंगाल PAINTING से प्रभावित नहीं हुई, ये प्रभावित हुई यथार्थवाद से। ठीक है, इनकी कुछ प्रमुख कृतियां हैं हमारी हिल वुमेन्स, जिसको हम बोल देते हैं पहाड़ी औरतें या पहाड़ी कन्याएं। दूसरा है red clay elephant, the red Varda, resting, women resting in a charpai and the haldi grinder, जिसको हम पढ़ रहे हैं। दोस्तों इसके अलावा भी amrita_shergill के बारे में मुझे आप लोगों को कुछ बताना है। दोस्तों amrita_shergill भारत की पहली आधुनिक महिला चित्रकार के रूप में जानी जाती हैं। देखिए महिला चित्रकार इससे पहले भी हुई हैं, लेकिन आधुनिक महिला चित्रकार सबसे पहले amrita_shergill हैं और इनकी मृत्यु मात्र 28 साल की उम्र में हो गई थी, यानी कि 1941 में इनकी मृत्यु हो गई थी। मात्र 28 साल की उम्र में इन्होंने इतना नाम कमाया, इतने ज़्यादा अवार्ड इन्होंने चित्रकला के क्षेत्र में जीते कि आज हम इनको अपनी बुक्स में पढ़ते हैं। दोस्तों 1940 का चित्र हम पढ़ रहे हैं हल्दी ग्राइंडर यानी हल्दी पीसने वाली। यह चित्र इन्होंने अपनी मृत्यु से जस्ट एक साल पहले बनाया था। तो दोस्तों ये थी amrita_shergill और ये था इनका चित्र हल्दी पीसने वाली। आशा करती हूँ दोस्तों आपको दोनों चीज़ें अच्छे से समझ आई होंगी। तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब भी मेरे चैनल को ज़रूर कर लें, जिससे कि इस तरह की और वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहें।